पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह कहते हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे में 30 साल पहले Congress Party ने भारत की अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण सुधारों की शुरुआत की थी और देश की आर्थिक नीति के लिए एक नया मार्ग प्रशस्त किया था। पिछले तीन दशकों के दौरान विभिन्न सरकारों ने इस मार्ग का अनुसरण किया और देश की अर्थव्यवस्था तीन हजार अरब डॉलर की हो गई और यह दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। अब बात मंदी युग की। मोदी के नेतृत्व में बेरोजगारी लगातार बढ़ी। मोदी के शासन में काम करने वाले भारतीयों की कुल संख्या 2013 में 44 करोड़ से घटकर 2016 में 41 करोड़ और 2017 में 40 करोड़ और फिर 2021 में 38 करोड़ हो गई। नतीजतन मोदी सरकार के कार्यकाल में भारतीय मध्यम वर्ग का विकास थम गया। डॉक्टर मनमोहन सिंह कहते हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे में यानी 30 साल पहले अत्यंत महत्वपूर्ण बात यह है कि इस अवधि में करीब 30 करोड़ भारतीय नागरिक गरीबी से बाहर निकले और करोड़ों नई नौकरियों का सृजन हुआ। सुधारों की प्रक्रिया आगे बढ़ने से स्वतंत्र उपक्रमों की भावना की शुरुआत हुई, जिसका परिणाम यह है कि भारत में कई विश्व स्तरीय कंपनियां अस्तित्व में आई और भारत कई क्षेत्रों में वैश्विक ताकत बनकर उभरा। उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत उस आर्थिक संकट की वजह से हुई थी जिसने हमारे देश को घेर रखा था, लेकिन यह सिर्फ संकट प्रबंधन तक सीमित नहीं था। समृद्धि की इच्छा, अपनी क्षमताओं में विश्वास, अर्थव्यवस्था पर सरकार के नियंत्रण को छोड़ने के भरोसे की बुनियाद पर भारत के आर्थिक सुधारों की इमारत खड़ी हुई। अब बात मंदी युग की। मोदी सरकार में यात्री वाहनों की बिक्री भी बीते करीब एक दशक से स्थिर है। 2012 में 27 लाख वाहन बिके थे, जो 2019 और 2020 में भी 27 लाख ही रहे। दोपहिया वाहनों की बिक्री 2014 में 1.6 करोड़, 2019 में 1.7 करोड़ और 2020 में 1.5 करोड़ पर स्थिर रही। तिपहिया वाहनों की बिक्री 2012 में 5 लाख, 2015 में 5 लाख, 2016 में 5 लाख, 2019 में 6 लाख और 2020 में 2 लाख। कमर्शियल वाहनों की बिक्री 2012 में 7.9 लाख, 2015 में 6 लाख, 2016 में 7 लाख, 2019 में और 2020 में 5.6 लाख रही।
पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह कहते हैं, मैं सौभाग्यशाली हूं कि मैंने Congress में कई साथियों के साथ मिलकर सुधारों की इस प्रक्रिया में भूमिका निभाई। इससे मुझे बहुत खुशी और गर्व की अनुभूति होती है कि पिछले तीन दशकों में हमारे देश ने शानदार आर्थिक प्रगति की, परंतु मैं कोविड के कारण हुई तबाही और करोड़ों नौकरियां जाने से बेहद दुखी हूं। स्वास्थ्य और शिक्षा के सामाजिक क्षेत्र पीछे छूट गए और यह हमारी आर्थिक प्रगति की गति के साथ नहीं चल पाया। इतनी सारी जिंदगियां और जीविका गई हैं, वो नहीं होना चाहिए था। यह आनंदित और मग्न होने का नहीं, बल्कि आत्ममंथन और विचार करने का समय है। आगे का रास्ता उन्नीस सौ इक्यानवे के संकट की तुलना से ज्यादा चुनौतीपूर्ण है। एक राष्ट्र के तौर पर हमारी प्राथमिकताओं को फिर से निर्धारित करने की जरूरत है ताकि हर भारतीय के लिए स्वास्थ्य और गरिमामयी जीवन सुनिश्चित हो सके। मंदी युग में यानी मोदी सरकार में आठ प्रमुख शहरों अहमदाबाद, बैंगलोर, चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई और पुणे में आवासीय बिक्री 2012 में 3.3 लाख इकाइयां थीं, जो 2019 में 3.2 लाख पर ही स्थिर रहीं। वहीं 2020 में यह 1.5 लाख इकाई तक गिर गई। 2014 में कंज्यूमर ड्यूरेबल्स यानी air condition, washing machine, television set आदि का कुल भारतीय बाजार 2020 तक एक लाख पचास हजार करोड़ होने का अनुमान था, लेकिन 2019 में यह छिहत्तर हजार चार सौ करोड़ रुपए और 2020 में पचास हजार करोड़ रुपए तक ही पहुंच पाया। कुल यात्री यानी रेल और हवाई यात्रा मिलाकर 2012 में 840 करोड़ से गिरकर 2019 में 826 करोड़ हो गए और ध्यान रहे कि यह महामारी से पहले की बात है। पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा, उन्नीस सौ इक्यानवे में मैंने एक वित्त मंत्री के तौर पर विक्टर ह्यूगो, जो फ्रांसीसी कवि हैं, उनके कथन का उल्लेख किया था कि पृथ्वी पर कोई शक्ति उस विचार को नहीं रोक सकती है जिसका समय आ चुका है। तीस साल बाद एक राष्ट्र के तौर पर हमें रॉबर्ट फ्रॉस्ट, अमेरिका के कवि, की उस कविता को याद रखना है कि हमें अपने वादों को पूरा करने और मीलों का सफर तय करने के बाद ही आराम फरमाना है। और हमारे देश के प्रधानमंत्री कहते हैं, सब चंगा सी।